Assalamualaikum viewers, आज हम बनाएंगे बहुत ही स्पेशल VEGETABLE CHOLE BIRYANI। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा, क्योंकि आपने इस वीडियो को अगर पूरा देखा तो इंशाल्लाह आप हफ्ते में एक बार इस रेसिपी को बनाना ज़रूर पसंद करेंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम बिना देरी किए हुए बनाते हैं बिरयानी। तो यहाँ पे हमने एक कुकर में तीन लीटर पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। उसमें हमने दो tbsp Oil ऐड किया है, दो tbsp vinegar और थोड़े से धनिया और पुदीना के पत्ते हमने तोड़कर इसमें डाल दिए हैं। एक से डेढ़ चम्मच हम नम, इसमें नमक ऐड कर देंगे और आधा चम्मच से थोड़ा कम yellow food colour हम इसमें ऐड कर देंगे ताकि हमारी बिरयानी का कलर जो है वो बहुत अच्छा आए। अब इसे हम बॉईल होने के लिए रख देंगे ढककर। तो ये देखिए हमारे पानी में जो है अच्छे से बॉईल आ चुका है। अब इसमें हम ये चावल ऐड कर देंगे। यहाँ पे हमने बिरयानी के लिए 600 ग्राम बिरयानी के चावल लिए थे। आप यहाँ पे कोई भी बिरयानी के चावल ले सकते हैं। अब इन्हें हम 80% तक पकने के लिए रख देंगे। जैसे ही 80% पक जाएंगे हम इन्हें एक चलनी में निकाल लेंगे। तो जब तक हमारे चावल बॉईल होते हैं तब तक के हम सब्जियों को तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने 500 ग्राम गोभी लिया है। इसे हमने इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। इसे हम तीन से चार मिनट के लिए गर्म पानी में छोड़ देंगे ताकि इसकी सारी गंदगी जो है वो निकल जाए, बारीक कीड़े वगैरह जो भी होते हैं। तो अब यहाँ पे हमने एक तपेला लिया है, इसमें हम 200 ग्राम के करीब तेल ऐड करेंगे। जैसे ही Oil हमारा अच्छे से गर्म होगा वैसे ही हम इसमें ये 250 ग्राम के करीब प्याज़ें फ्राई करेंगे। इन प्याज़ों को हमें लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है, फुल फ्लेम पे चलाते हुए अच्छे से। तो ये देखिए हमारी प्याज़ें जो हैं अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, लाइट ब्राउन। बस इस हद तक ही हमें इन्हें फ्राई करना था। अब हम इन्हें चम्मच से साइड में करके अच्छे से प्रेस करते हुए इसका सारा Oil जो है वो निकाल देंगे और इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इन्हें हम चम्मच से थोड़ा सा अलग-अलग कर देंगे ताकि ये हल्की सी कुरकुरी सी हो जाए हवा लगने से। और इस Oil में हम आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे और इसमें ये हमारी गर्म पानी से धुली हुई जो गोभी है वो ऐड कर देंगे। अब इसमें हम दो मीडियम साइज़ के आलू जिन्हें हमने छीलकर और इस तरीके से बड़े-बड़े पीसेस में काट कर धोकर रखा था वो ऐड कर देंगे। अब इन्हें हम हल्के से चलाएंगे और इसमें हम ये भीगे हुए हमारे छोले ऐड करेंगे। इन छोलों को हमने सात से आठ घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। आप चाहें तो आप बॉईल करके भी इन्हें ऐड कर सकते हैं इसमें। अब इन छोलों को और इन सब्जियों को हम तीन से चार मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे इस Oil में फुल फ्लेम पे चलाते हुए।
तो ये देखिए हमारी जो सब्जियाँ हैं अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। सत्तर से अस्सी परसेंट तक ये सब्जियाँ जो हैं वो पक भी चुकी हैं, अच्छे से गल चुकी हैं। अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहें तो आप इन सब्जियों को बॉईल करके भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन इनको फ्राई करने से हमारी बिरयानी का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैं इन्हें फ्राई करके ही लेती हूँ। अब इस Oil में हम कुछ गर्म मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने तीन से चार तेज़पान के पत्ते लिए हैं, एक बड़ी इलायची और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार लौंगे और दो स्टार फूल लिए हैं हमने और दस से बारह हमने यहाँ पर काली मिर्चें ली हैं। ये हम इस Oil में ऐड कर देंगे। इसके साथ ही हम तीन बारीक चॉप की हुई मीडियम साइज़ की प्याज़ें इसमें ऐड कर देंगे। इन प्याज़ों को हमें हल्का सा ही फ्राई करना है, बस हल्का सा कलर चेंज होने तक। तो ये देखिए हमारी प्याज़ें जो हैं हल्की सी फ्राई हो चुकी हैं। अब इसमें हम लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर दो चम्मच, दो टेबल स्पून मतलब लहसुन का पेस्ट लिया है। अब इसे हम हल्का सा चलाएंगे और इसमें हम इसके साथ ही दो tablespoon अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे। अब इसे हम 10 से 15 सेकंड के लिए भून लेंगे हल्का सा। और इसमें अब हम दो बड़े साइज़ के टमाटर हमने लिए थे, उसकी प्यूरी बना के रखी थी, तो वो प्यूरी हम इसमें ऐड कर देंगे। इस प्यूरी को हम तेल अलग होने तक पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। हमने इसमें खड़े टमाटरों का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है, काट के बिल्कुल भी नहीं नहीं लिया है। अब इसमें हम ये 12 से 15 हरी मिर्ची ऐड कर देंगे। तो दो तीन मिर्चें जो हैं हमारी इसमें लाल हो चुकी हैं, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। सारे ही मसालों को हमें इसमें एक के बाद एक ऐड करते जाना है। अब इसमें हम एक चम्मच कुटी हुई सौंफ और एक चम्मच कुटा हुआ ज़ीरा ऐड करेंगे। और इसके बाद हम इसमें 200 ग्राम के करीब दही ऐड करेंगे। एक कटोरी दही है ये, तो हमने यहाँ पर फ्रेश दही का यूज़ किया है। अब इसको हम हल्के से चलाएंगे, हल्का सा हम इसे चला लेंगे और इसमें अब हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसालों में हमने लिया है एक चम्मच धना पाउडर, एक चम्मच बिरयानी पाउडर और आधा चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर लिया है इसमें। अब इन मसालों को हम तेल अलग होने तक पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए। अब हम इसमें हमारी फ्राई की हुई सब्जियां ऐड कर देंगे।
आप चाहें तो आप बॉईल करके भी इन्हें डाल सकते हैं, लेकिन फ्राई की हुई सब्जियों से हमारी बिरयानी का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैं इसे फ्राई करके ही पकाती हूँ। अब इसे हम हल्का सा भूनेंगे और इसे हम ढक कर रख देंगे दो से तीन मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे, ताकि ये जो मसाले हैं हमारी सब्जियों में अंदर तक चले जाएं अच्छे से। तो जब तक सब्जियां होती हैं तब तक हम हमारे चावलों को चेक कर लेंगे। तो हमारे चावल भी जो हैं देखिए अस्सी परसेंट तक पक चुके हैं। तो अब हम इन्हें एक चलनी में निकाल लेंगे। तो देखिए मैं इसको आपको तोड़ के बताती हूँ। तो ये जो है अस्सी परसेंट तक पक चुके हैं। अब इन्हें हम एक चलनी में निकाल कर रख देंगे और इधर हमारी सब्जियाँ भी जो हैं वो रेडी हो चुकी हैं। तो इन सब्जियों को हमने दो से तीन मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाया है ढककर। अब इसमें हम ये बिरयानी के चावल ऐड कर देंगे। क्योंकि हमने सिर्फ 600 ग्राम चावल लिए हैं, इसलिए हम सारे ही चावलों को एक साथ ऐड कर देंगे। अगर हम ज़्यादा चावलों से बिरयानी बनाते हैं तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। एक बार इस तरीके से बिरयानी ज़रूर बना के देखिएगा। अगर आपने इस तरीके से एक बार भी बनाई ना तो इंशाल्लाह आप इसे हफ्ते में एक बार ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि बहुत ही कम सब्जियों से और बहुत ही कम मसालों से बनके तैयार हो जाती है ये और बच्चों को बहुत पसंद आती है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हमने मीडियम रखा है अभी। अब इस पर हम ये फ्राई की हुई प्याज़ें ऐड करेंगे। तो हम यहाँ पे आधी प्याज़ें ले रहे हैं। थोड़े से धनिया और पुदीना के पत्ते ऐड कर देंगे इस पर। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमारी प्याज़ें हैं अच्छी तरह से इसमें मिल जाए। अच्छे से हमें इसे चारों तरफ से अच्छे से मिला लेना है इनको मीडियम फ्लेम पे। अब इस पर थोड़ी सी प्याज़ें हम और डाल देंगे और दो tbsp भर के हम इसमें देसी घी ऐड कर देंगे। देसी घी से जो है खुशबू बहुत अच्छी आती है बिरयानी की, तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस पर हम एक नींबू का रस डाल देंगे। नींबू डालने से बिरयानी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये ऑप्शनल है वैसे, अगर आपको लगता है नींबू तो आप डालिए, नहीं तो नहीं भी डालेंगे तो कोई बात नहीं। अब इसे हम हल्का सा मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढक कर रख देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए। तो ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम अच्छे से चला लेंगे।
तो अच्छे से चला के हमने इसको फिर से तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लिया है। तो कुल मिला के हमने इनको सात से आठ मिनट के लिए पकाया है लो फ्लेम पे। तो हमारी बिरयानी जो है बिल्कुल पक के तैयार है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। देखा कितनी आसानी से हमारी जो VEGETABLE BIRYANI है बनके तैयार हो गई है। तो ये देखिए कितनी बढ़िया सी हमारी VEGETABLE CHOLE BIRYANI बनके तैयार हुई है। आप अगर एक बार बनाएंगे ना तो इंशाल्लाह आपकी फैमिली को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। ये बहुत ही कम वक्त में बनके तैयार हो जाती है, दस से पंद्रह मिनट में बन जाती है ये। तो अब हम इसे गार्निश करेंगे थोड़ी सी फ्राई की हुई प्याज़ों से, थोड़े से धनिया पुदीना के पत्तों से और कुछ हरी मिर्ची डालेंगे हम इसमें स्लाइस की हुई। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी और आपके बच्चों को भी। आप इसमें कोई भी VEGETABLE ऐड कर सकते हैं आपकी पसंद के जो भी हों। और आप इसमें ये छोले की जगह आप इसमें मटर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल तो मटर नहीं आ रहा है मार्केट में, इसलिए हमने छोले का यूज़ किया है। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनी थी ये। तो मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए। और पास में लगे बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।